नमस्कार विद्यार्थी मिद्रों होचो मैंदर पटेल संदक्रुपा वती तमारों हर्दिक स्वागत करूचू आज आपड़े धोरण नव विग्णान नी अंदर प्रक्रन नंबर 13 आपड़े सामाटे मांदा पडिये छिए त्याने अंदर आपड़े बे पेज अटलेके एक मुद्धा ने अपड़े अपियास करेलो हतो हवे आपड़े आज एक नवा मुद्धा साथे अपियास करवा जए रहे आछे जे मुद्धों छे रोग अने तेना कारणों तो आ मुद्धानों आजे आपड़े आधना दिवसे अभियास करवानों छे तो एनी अंदर सौथी पेलो मुद्धों छे रोगोंने केवी रिते ओडखी सकाए तो चालों आपड़े रोगना विशेमा हजू वधारे विचारिये पहलु एजे चे आपणे कोई रोग थईयो छे के वी रिते खबर पड़े अथ्वा के वी रिते खबर पड़े के शरीर मा कई खोटु थई रहे हुँछे आपड़े प्रक्रण चामा अभियास करियो क्या आपड़ा शरीर मा अनेक पेसी उए चे તે પેશી આપણા શરીને કર્યુઆ તંત્રો નું નીરુમાન કરેચે પેશી સબ્દવિશે તમે જાણો છો पेसी एटले कोस नो समू, पराबर अने पेसी छे एट एने थी एक अंग बने छे, जे कारिया करे छेले, बद्धी पेसी छे एने पोत-पोतानू कारिया करो अनू होई छे, जे सरीर ना विबिन कारियो करे छे, प्रति एक अंग तंत्रमा विशीष्ट अंग होई छे, तेनू विशिष्ट कारिया होई छे जेम के पाचन तंत्र मा जठर ने आतरडू होई छे जे आपना सरीर द्वारा लेवा इल खोराक ने पचा आवे छे एनू काम छे स्नाईव और अस्तिव बनेला छे स्नाईव कंकाल तंत्र आपना सरीर ने संबाड़े छे बराबर इन वाकार व्यवस्तित जाड विराक है छे अने सरीर ना अलन चलन माटे पण मदे दुरूप थाए छे जहरे कोई रोग थाए त्यारे सरीर ना एक अथवा अनेक अंगो तेमज तंत्रो मा क्रिया अथवा सरच नामा खराबी के विक्षेब निस्तिती जणे अलेका सरीर ना आजे बचे तंत्रो चे बदा अंगो चे नियंदर क्याक नेक खराबी थाए अने विवस्तित कार्या न करे आ परिवत्तन अथवा बदला एली स्तिती रोग ना लक्षन नो निंदर्शन करे आव था एलसमो जवापन नेके रोग थायो चे रोग ना लक्षन खराब के असामनिय परिष्तिती नो संकेत आपे आरी ते माथानो दुखावा उद्रस जाडा थाई जवा के कोई घामा थी परू खराब परू अटले खराब थायलू प्रवाई बहाराव वो आ बदा लक्षनों छे आ लक्षनों थी कोई न्या कोई रोग नू निदान थाय चे परंतु तेना थी एक खबर दुखावानू कारण परिक्षानों पई अथ्वा मगदनों ताव आवानू अथ्वा बिजी अनेक बिमारी मां थी कोई पन ये कोई सके बराबर चे आटले कोई पन आपणने लक्षन जनाए आटले खबर पड़े आपणने बराबर चे रोग ना चीन ए छे के तेनू चिकित सक लक्षनों अथ्वा चीननों आधारे रोग नू निदान करे अटले के निदान करू अटले चकाशनी तपास करवी आम रिपर्ट कर लक्षण अथवा चीन न कोई विशेश रोगना अनुसंदाने सुनिश्चित संकेत आपे छे चिकित सक रोगना साचाकारणने जानवा माटे लेबोरेटरी माँ केटला परिक्षण पन करावा पड़े अचे तो आपड़े दवाखाने जता होई चे औने रोगने जानवा माटे लेबोरेटरी पन करता होई चे हवे आवे चे आपड़े लोग रोगनी अंदर तीवर अने अठीला रोग आने इना प्रकार छे तो के रोगनी अभीव्यक्ती विभिन होए छे अने संख्याबंत के ख़ना कारकों पर नीर पर वह चे तेमाथी सउती वधर स्पस्ट कारक जना दवारा रोगनी तपास के निदान थाई छे ते छे समय गाड़ों कितला रोगोंनी समय गाड़ों टूको होई छे जेत्यी तीवरह अने अठीला रोग क है चे तीवरह अने अठीला रोग केह स्सुदी थाय खे, वर्सो सुधी के मैना हो सुधी सर्दी न रहे, पंध थोड़ा 2、4,2,6,2 सर्दी छे उद्रस छे यी रहे छे, तो आ छे इ तीवर और अने अठीला रोग क्या हुए, तीवर अने अठीला रोग एटले सुवी तमें समझे गिया, जडब थी था ये जडब थी निकडी जाई स कि जडब्थी था ये न जडब्थी निकड़ी जाएं तो अठीला रोग छे ये जडब्थी जता न थी येनू एकुदारन छे एलिफेंटाइसिस अथवा तो हाथी पगानो रोग भारत ना केटलाक प्रदेश मा खुब अच्छा मनिया जेले ओचा प्रमण मा जोवा मड़ा त्रण माहिना महां केटलाने अठीला रोग था ये तमारी पाड़ोसीना कुल किटला लोकओ अठीला रोग ती पीड़ायल रेया चे अतिया रहें उपर ना जी प्रस्ण एकन बेन उत्तर भीन छे एकन बेन उत्तर शरको हो से बराबर अठीला रोग थिया होई तेभी अठीला रोग प्रमान प्रस्ण पुछाया चे अठीला रोग औने नबडू स्वास्ते जो यागण जेम के आपने कल्पना करी सकिया चे के तीवर ने अठीला रोग नी आपना स्वास्ते पर भिन भिन असर थाई चे कोई पन रोग जो आपना सरीन ना कोई पन भागना कार्या ने असर पहुचाड़ी सके तो ते आपना सामानी स्वास्ते ने पन असर पहुचाड़ी सके कारण के सामानी स्वास्ते माटे सरीन ना बदा अंगो सामुही कार्य करू त्या अवस्यक छे बदा जंगो व्यवस्तित होए तो आपड़ू स्वास्ते सारू गणाई पन तीवर रोग जे खुब ज ओचा समय सुधी रहे छे तेवो सामानी स्वास्ते ने असर पहुचाडवा माटे समय मड़तो नती अठीला रोग छे आपड़ा स्वास्ते ने असर पहुचाडवा माटे समय मड़तो नती अठीला रोग छे आपड़ा स्वास्ते ने असर पहुचाडवा माटे समय मड़तो नती अठीला रोग छे आप वदारे लोको लगभग एक अटफडियामा साजा थाई जाता होईचे आपना स्वासते पर त्यानी खुब खराब असर थती नथी सरदी उद्रेशने कारणे आपना वजनमा पर कोई कटाड़ो थतो नथी आपना स्वासते वत्ता जटता नथी बरबर स्वासा स्वास छे ई कई वधार थे जायो नथी आपने हम्मेशा थाक नौनू बोव करता नथी परन्तु जो आपने अठीला रोग थिया होई फेपसाना क्षई रोग छेक्षई लटी भी रोग सी संक्रमी थाईये तो केटलाक वर्षो सुधी भीमार रहे छे वजन पन ओचू थतू जाय प्रत्यक समय आपने समय समय थाक पन लागे छे जो तमें तीवर रोगती पीडी थो तो तमें 200 माटे साडा मा जै सकता न थी पन जो तमें अठिला रोगती पीडाता होए तो साडा मा जैने अपियास ने समझवा मा मुश्किली पड़े छे ने आपने सिख्वानीक समता पन कटी जाये छे अठिला रोगती तक लीप गणी छे अथ्वा तो आपने गणा लांबा समय सुधी अस्वस्त रहिये छिये इतला माटे अठिला रोग तीवर रोगनी शापेक्समा लोकोना स्वास्ते पर लांबा समय गणा सुधी असर उत्पन करया छे अवे अपन मुद्जो छे रोगना कारणमों रोग थाई छे सुकाम अपने रोगनू कारण सुछे ज्यारे आपणे रोगना कारण विशे विचारिये त्यारे आपणे ए याध राखु जोई कि आ कारण ना गणास तर होई चेगे गणारी ते आपणे रोग थतो होई छे आपणे एक उधरन लेए जो कोई नाना बाड़कने पाणी जिवा पातला जाडा थाए तो आपने कई सक किए कि तेन्हु कारण वाइरस छे इतला माटे रूगणू मुख्य कारण वाइरस छे तेम कैवाय। परंतु तेपचिनो प्रस नहीं चे के वाइरस क्या थी आविए। समझी लो के आपने खबर छे के वाईरस दूसीत पाणी पीवाने कारणे बाड़क ना सरिर्मा आवी हो से अनि ये बाड़कों ने पौण ते दूसीत पाणी पी देलू तो तेनू सु कारण के एक बाड़क ने जाड़ा था या ने विजाने नी बाड़क घणा बदा हाता बदा है पाणी पी दूसे पन बदा बाड़क ने या एक बाड़क ने शुकाम जाड़ा थिया चे तो आनू कारण ए छे कोई सके कि आ बाड़क तंदू रस्त न होई त्यानू परिणाम एई बाबद थवा नी सक्यता चे ज़रे आ बाड़क वाइरस ना संपर्क मां आवे चे तो ते बीमार थही जाएचे ज़रे अन्य बाड़कanka बीमार पड़ता न थी हवे प्रस्ट थासे के बाड़क नूँ स्वास्ते क्यम नसी तो एउ बनी सके के बाड़क ने सारू पोषण न मटतू होई तेने परियाप्त मारता मा खोराक न लेवातो होई आम परियाप्त मात्रा मा पोषण न लेव ये पन रोग नू बीजू कारण छे आतले जो तो में पोषण न लेता होई बराबर खोराक न खाता होई समय सर तो परण रोग थाई सके छे बाड़क परियाप्त मात्रा मा पोषण क्याम न थी मिड़ूई सकतू बनी सके के मात पीता गरीब होई बराबर ये उव होई सके से पण संभवित छे के बाड़क मां आनुमसिक खामी होई जे थी बाड़क वाईरस ना संपर्क मां आववा थी पातरा जड़ानी असर दर्सावे छे एटले के एने एलेर्जी थोड़ी होई मात्र आनुमंसिक खामी के ओच्छा पोस्रण थी पात्रणा जाड़ा थाई सकता ना थी पन ते रोगना कारण मा पन सभागी होई छे हवे आपणे बाडक छे तेनु स्वास्तई पाणी उपलब्द क्यम नातू बाडक ने स्वस्त पाणी सुकाम नतू मड़तू एनू पन कारण छे संभविच छे के बाड़क नो परिवार निवास करतो होई तियां आवा स्वस्थ पाणे नी सुविता न होई और के गरीब लुको होई तो यह इमनी पासे विवस्ता न होई बराबर चे आप प्रकारे हवे स्पस्ट थाई गयुके के रोगो प्रात्मिक कारण अने सहायक ने लिद्य थाई छे त्यानी साथे विबिन प्रकारना रोग थवाना एक नहीं पन्तु गणा बदा कारणों होई सके छे तो आपने आए यां तीवरे रोगो अठिला रोगो विशय वाद केरी बेहने शूँ तफावच छेई जोई पछी रोग थवाना कारण विश्य आपने चर्चा केरी हवे पच्छी आपने आवे छे रोग ना पाचा बे प्रकार छे चेपी बीन चेपी एटले के संसर्ग जनियो औने बीन संसर्ग जनियो तो चेपी रोग और बिन चेपी रोग अटले तमने आम अंदाजत्हाविज गये हो अशे कि चेपी रोग अटले शू और बिन चेपी रोग आपने जो यू के ज्यारे कोईपन रोग माटे कारण विचारी है तेरे आपने जाहे स्वास्ते ने सामुदे एक स्वास्ते सबंदित कारणों त्यानमा आववा राखवा जरुर बने चे आपने आ विशे पर हजु वधार चर्चा करिये रोगना प्रात्मिक कारण ना विशे मा विचारू वधार योग्या छे रोगना कारणों एक वर्गना छे संसर्ग कारण को मोटा भागना सुक्सम जीओ होई छे जे रोग ना प्रात्मिक कारक सुक्सम जिवो होई छे ते ओने संसर्ग जन्य रोग कहें छे बराबर जे रोग ना प्रात्मिक कारक सुक्सम जिवो और ले सुक्सम जिवो थी जे रोग फेलातो होई तो इस संसर्ग जन्य रोग तरीके गणाई छे तेनू कारण ये छे कि सु समुधाय मा फेलाई छे बराबर छे आपड़ा मा थी बीजामा बीजामा थी त्रीजामा एविरी ते फेलाता होई छे अन्य तेना कारणे थता रोग पण त्यानी साथेज फेलाई छे बिजी तरफ केटलाक रोग एवा पण होई छे जे संसर्क जन्य कारको द्वारा थता नथी तेमना कारको भीन होई छे परन्तु तेना कारणो घणा जुदा होई छे परन्तु जे ते बाहरना कारको जेवा के सुक्समत जीवो नथी होता तेवो समुदय मा फ्यलाई सके छे जो के तेवो मोटे भागे आंतरीक तेमन संसर्क जन्य होई छे अतलेके एक बिजान संपर्क मा आववा थी फ्यलाणा होई छे एव बन्तु होई तु नथी उधारन तरीके केटलाक प्रकाना कैंसर जन्यनिक नि अनियमित्ताने कारणे थाई छे उच्चू रूधीरदबाननू कारण वधार वजन थाए तो अथा तो कसरत न करवानू वई तो अमें एवा तमें एवा अन्या रोगों ना विशे मा पन विचारी सको छो के जे संसर्क जन्य होता नथी येवा पन रोग होई शके छे आया आपने एक गणी सास्त विशे नी वाद सरस अए आपने करेली छे समयांतारे तमें पाठे पुस्तक नी अंदर तेवाजी सको छो रोग फ्यलावानी रितो अने तेमना उपचार नी रितो तेमन समुधायना स्तर पर तेवोना निवारननी रितो विबिन रोगों माटे विबिन होई छे तेवोना बस आजना दिव से आपने आमुद्धा ने तैयार करियो अने तेना प्रष्ण पंड शरस रित अपना बियाए आपेला छे बराबर छे तो हवे संसर्क जन्य रोग अने संसर्क जन्य जी रोगो छे तेनी वात आपड़े आवता वीडियो नी अंदर करिशू अस्तू